Good morning everyone, welcome to Exam Orbit classes. तो कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे और आप सभी की तैयारी भी बहुत अच्छी चल रही होगी। तो फ्रेंड्स, आज है अठारह जनवरी और आज के इस सेशन में अठारह जनवरी से बनने वाले सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करेंगे। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये क्लास आप सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाली है। तो एक बार आप सभी क्लास को शेयर कर देंगे। सेशन स्टार्ट करने से पहले आप सभी के लिए एक सवाल है जिसका आंसर आपको देना है कमेंट्स बॉक्स में। किस देश की जनसंख्या में वर्ष उन्नीस सौ इकसठ के बाद सबसे बड़ी गिरावट दर्ज की गई है? भारत, चाइना, ब्राजील या फिर कनाडा? इस सवाल का आंसर आपको मिलेगा क्लास के लास्ट में। तो चलिए बढ़ते हैं आगे और डिस्कस करेंगे पहला सवाल। भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण ने किस राज्य में बारह सौ साल पुराने लघु स्तूपों की खोज की है? तो फ्रेंड्स, भारतीय पुरातत्व जो सर्वेक्षण है इसके द्वारा जो खोज की गई है वो बिहार में की गई है। कहाँ पर? तो याद रखेंगे बिहार में पटना के पास बारह सौ साल पुराने लघु स्तूपों की खोज की गई है, जैसा कि आप सभी पिक में देख सकते हैं। डिस्कस कर लेते हैं इसके बारे में। तो कहाँ पर इसे खोजा गया है? नालंदा महाविहार के परिसर में इसकी खोज की गई है। भारत में सातवीं शताब्दी की शुरुआत में ऐसे स्तूप मन्नत के प्रसाद के रूप में लोकप्रिय थे, ऐसा बताया जा रहा है। और साथ ही में ये पत्थर से उकेरे गए स्तूप पर बुद्ध की आकृतियां दर्शाई गई हैं जिनकी खोज हुई है। तो आपको याद रखना है कि ये खोज कहाँ पर की गई है? बिहार। आगे डिस्कस करेंगे कुछ प्रमुख प्रश्न जो कि बौद्ध स्तूपों से संबंधित हैं। पहला सवाल है कि बौद्ध भिक्षुओं के लिए बनाई गई लोमस ऋषि की गुफा किस राज्य में स्थित है? तो फ्रेंड्स याद रखना है ये बिहार में है। बुद्ध की भस्मों के ऊपर निर्मित बरहूत स्तूप कहाँ पर है? तो ये सतना में आता है। और सतना कहाँ पर है? तो याद रखेंगे भरहूत स्तूप आता है मध्य प्रदेश में। सतना जो जिला है ये कहाँ पर आता है? मध्य प्रदेश में। सारनाथ कहाँ पर है? सारनाथ है उत्तर प्रदेश में। दमेक स्तूप के नाम से किसे जाना जाता है? तो याद रखेंगे सारनाथ स्तूप को ही जाना जाता है। महास्तूप किसे कहा जाता है? तो सांची के स्तूप को महास्तूप कहा जाता है। अमरावती स्तूप का प्राचीन नाम क्या था? धान्य कटक। सांची स्तूप कहाँ पर है? तो फ्रेंड्स याद रखेंगे ये मध्य प्रदेश में है। अब आपको बताना है कि सांची स्तूप के जो निर्माण है ये किसके द्वारा करवाया गया था, यानी कि इसे किसने बनवाया था।
इसका आंसर आप सभी कमेंट्स बॉक्स में देंगे। सांची स्तूप की वास्तुकला को यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल के रूप में कब नामित किया गया था? तो फ्रेंड्स इसे यूनेस्को में शामिल किया गया था उन्नीस सौ नवासी में। सांची के स्तूप में कितने तोरण द्वार हैं? तो याद रखेंगे इसमें चार द्वार हैं, जैसा कि आप सभी इस पिक के माध्यम से समझ सकते हैं फ्रेंड्स, ये है सांची का स्तूप। बढ़ते हैं आगे। अगर आप लोग पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे आप सभी को जो क्लास का नोटिफिकेशन है वो सबसे पहले मिल जाएगा। अगर क्लास अच्छी लग रही है तो क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। साथ ही में इस क्लास की जो पी डी एफ है वो आप बाद में आप सभी को टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। अगला सवाल है कि भारत के पहले राष्ट्रीय मूल्यांकन नियामक जिसका नाम है परख। परख का फुल फॉर्म आप सभी को याद रखना है, प्रदर्शन मूल्यांकन समीक्षा एवं समग्र विकास के लिए ज्ञान का विश्लेषण, ये इसकी फुल फॉर्म है। इसे किसने अधिसूचित किया है? तो इसे N C E R T के द्वारा अधिसूचित किया गया है। आगे डिस्कस करेंगे कि आखिर ये परख है क्या। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर परख की फुल फॉर्म याद कर लेनी है और इसे किसने अधिसूचित किया है तो N C E R T के द्वारा किया गया है। अब डिस्कस कर लेते हैं इसके बारे में। तो देखिए, सभी बोर्डों के लिए मूल्यांकन दिशा निर्देश स्थापित करने के उद्देश्य के साथ राष्ट्रीय शिक्षा अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद यानी कि N C E R T ने भारत के पहले राष्ट्रीय मूल्यांकन नियामक यानी कि परख प्रदर्शन मूल्यांकन समीक्षा एवं समग्र विकास के लिए ज्ञान का विश्लेषण अधिसूचित किया है। परख को राष्ट्रीय शिक्षा नीति दो हज़ार बीस के क्रियान्वयन के भाग के रूप में लॉन्च किया गया है। कौन सी नीति? राष्ट्रीय शिक्षा नीति कब लागू की गई? दो हज़ार बीस। यह N C E R T के एक प्रमुख भाग के रूप में कार्य करेगा। यह तीन प्रमुख मूल्यांकन क्षेत्रों पर कार्य करेगा, जिसमें शामिल है व्यापक मूल्यांकन, स्कूल आधारित मूल्यांकन तथा परीक्षा सुधार। आपसे पूछा जा सकता है कि परख को किसने लॉन्च किया है। आगे डिस्कस कर लेते हैं N C E R T के बारे में। तो फ्रेंड्स, इसकी जो स्थापना है वो उन्नीस सौ इकसठ में हुई थी। इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है और संस्थापक यानी किसके द्वारा की गई थी? तो भारत सरकार के द्वारा। वर्तमान में इसके निर्देशक हैं, इनका नाम है दिनेश प्रसाद सकलानी, जिनकी नियुक्ति हाल ही में की गई थी। अगला सवाल है कि किस मंत्रालय ने नील कुरुंजी को संरक्षित पौधे की सूची में शामिल कर लिया है? तो पहला पॉइंट आप इस पौधे के बारे में याद रखेंगे, ये एक ऐसा फूल है जो बारह सालों में एक बार खिलता है, ठीक है।
याद रखेंगे नील कुरुंजी जो है ये बारह सालों में एक बार खिलता है। और किसने इसे सूची में शामिल कर दिया है? तो पर्यावरण मंत्रालय के द्वारा यह घोषणा की गई है। नील कुरुंजी को आप सभी पिक में देख सकते हैं, ये बैंगनी और नीले रंग के फूल आपको देखने को मिलेंगे और ये कहाँ देखने को मिलेंगे वो तीन पहाड़ियां भी हम डिस्कस करेंगे। तो पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने वन्य जीव अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर की अनुसूची याद रखनी है किसमें, थर्ड के तहत नील कुरुंजी को संरक्षित पौधे की सूचीबद्ध यानी कि सूची में शामिल कर दिया है। पर्यावरण मंत्रालय के अनुसार पौधे के उखाड़ने या नष्ट करने वालों पर पच्चीस हजार रुपए का जुर्माना और तीन साल की कैद होगी, ये कहा गया है। इस पौधे की खेती और इसको अपने पास रखने की भी अनुमति नहीं दी गई है। अब देखिए, आपसे पूछा जा सकता है कि ये जो पौधा है ये आपको कहाँ देखने को मिलेगा या ये कहाँ पर खिलता है। तो फ्रेंड्स, यह पूर्वी घाट में सेवराई पहाड़ियाँ, केरल में अन्नामलाई पहाड़ियाँ और कर्नाटक में सेंडुरु पहाड़ियाँ, ये तीनों ही पहाड़ियाँ याद रखनी है, पूछी जा सकती हैं। पूर्वी घाट सेवराई याद रखेंगे, केरल से अन्नामलाई याद रखेंगे और सेंडुरु पहाड़ियाँ कहाँ देखने को मिलेंगी तो ये मिलेंगी कर्नाटक में। यह तेरह सौ से चौबीस सौ मीटर की ऊंचाई पर पहाड़ी ढलानों पर तीस से साठ सेंटीमीटर की ऊंचाई पर उगता है। नील कुरुंजी के फूल बैंगनी नीले रंग के होते हैं और बारह साल में एक बार यह फूल खिलता है और ये फूल कोई गंध या कोई औषधीय महत्व इस फूल का नहीं है, बस इतना ही महत्व है कि ये बारह साल में एक बार खिलता है। नील कुरुंजी एक उष्णकटिबंधीय पौधा पौधे की प्रजाति है। किसकी? उष्णकटिबंधीय। पश्चिमी घाट में सोलह जंगलों में मूल रूप से यह पाई जाती है। इन्हीं पुष्पों के कारण पश्चिमी घाट के दक्षिणी सिरे की नीलगिरी पहाड़ियों को क्या कहते हैं? तो नीला पर्वत कहा जाता है, इन्हीं फूलों के खिलने के कारण। यह दुर्लभतम पौधों की प्रजातियों में से एक है जो पश्चिमी घाट में उगते हैं और दुनिया की किसी अन्य हिस्से में यह नहीं उगते हैं। इसे लुप्त प्राय प्रजातियों के रूप में वर्गीकृत किया गया है। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है आप सभी के लिए। अगला सवाल है कि किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने केंद्र को पलायन अल्पसंख्यक का दर्जा देने का सुझाव दिया है? तो फ्रेंड्स, ये जो सुझाव है ना, केंद्र सरकार को, सेंट्रल गवर्नमेंट को दिल्ली गवर्नमेंट के द्वारा दिया गया है। किसने दिया है? दिल्ली गवर्नमेंट ने कहा है कि पलायन अल्पसंख्यक का दर्जा दे सकते हैं केंद्र हिंदुओं को जो जम्मू कश्मीर या लद्दाख जैसे स्थानों से राष्ट्रीय राजधानी में चले गए हैं, यानी कि दिल्ली में रह रहे हैं।
आगे डिस्कस करेंगे लेटेस्ट करंट अफेयर में। तो सैन्य टैटू और जनजातीय नृत्य उत्सव तेईस और चौबीस जनवरी को कहां पर होगा? दिल्ली में। किस राज्य सरकार ने राज्य में जाति सर्वेक्षण शुरू किया? बिहार। किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश की संस्कृति, भाषा और रोजगार की रक्षा के लिए एक समिति गठित की गई है? लद्दाख। भारतीय मानक ब्यूरो का छिहत्तरवां जो स्थापना दिवस है ये कहाँ पर मनाया गया था? तो ये दिल्ली में मनाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में पहली बार स्टार्टअप द्वारा प्रस्तावित नवाचारी फाइव जी तकनीकों को प्रारंभ करने वाला विदिशा जिला किस राज्य में स्थित है? और फ्रेंड्स आपको बता दें कि स्टार्टअप द्वारा प्रस्तावित नवाचारी फाइव जी तकनीकों को शुरू करने वाला विदिशा एकमात्र जिला यानी कि देश का पहला जिला बन गया है। और ये कहाँ पर है? तो ये मध्य प्रदेश में आता है। कहाँ पर है? याद रखेंगे मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश के मैप में आप सभी यहाँ पर देखेंगे तो ये है विदिशा। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल है और भोपाल के बगल से ही आपको विदिशा जिला देखने को मिलेगा। याद रखेंगे कहाँ पर? मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश के कुछ प्रमुख जिले हैं जो आपको याद रखने हैं। एक यहाँ पर शिवपुर याद रखेंगे, कूनो नेशनल पार्क। इसके अलावा जबलपुर आपको याद रखना है। सर्वेक्षण जो पार्क बनाया जाएगा वो जबलपुर में बनेगा। इसके बाद आप याद रखेंगे खरगोन और खंडवा, ये दो जिले यहाँ पर याद रखने हैं। मंदसौर यहाँ पर आप याद रखेंगे और इसके बाद आपको याद रखना है धार। और यहीं पर आपको देखने को मिलेगा इंदौर। प्रवासी भारतीय दिवस की जो मेजबानी की गई वो किसके द्वारा? इंदौर मध्य प्रदेश के द्वारा। अगला सवाल है कि भारत और किस देश के बीच द्विपक्षीय नौसैनिक अभ्यास वरुण का इक्कीसवां संस्करण पश्चिमी समुद्री तट पर शुरू हो गया है? तो फ्रेंड्स वरुण जो युद्ध अभ्यास है ये भारत फ्रांस के साथ करता है। किसके साथ करता है? तो याद रखेंगे भारत ये फ्रांस के साथ करता है। और यह कब तक चलेगा? तो सोलह जनवरी को इसकी शुरुआत हो गई है और ये बीस जनवरी तक आयोजित किया जाएगा। भारत और फ्रांस की नौसेनाओं के बीच द्विपक्षीय अभ्यास की शुरुआत वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में की गई थी और इसे साल दो हज़ार एक में वरुण नाम दिया गया था। इसके अलावा भारत फ्रांस के साथ और कौन कौन से अभ्यास करता है? तो तीन द्विवार्षिक प्रशिक्षण अभ्यास भारत फ्रांस के साथ करता है। पहला याद रखेंगे गरुड़। भारतीय वायुसेना और फ्रांसीसी वायुसेना और अंतरिक्ष बल के बीच अभ्यास गरुड़ जो सेवन था ना, ये नवंबर दो हज़ार बाईस में वायुसेना स्टेशन यानी कि जोधपुर राजस्थान में आयोजित किया गया।
वरुण याद रखेंगे बीसवां संस्करण तीस मार्च से तीन अप्रैल दो हज़ार बाईस तक अरब सागर में हुआ था और ये कौन सा संस्करण हो रहा है? तो इक्कीसवां संस्करण आयोजित किया जा रहा है। इसके अलावा याद रखेंगे शक्ति, भारत और फ्रांस की सेनाओं के बीच द्विवार्षिक प्रशिक्षण अभ्यास युद्ध अभ्यास युद्ध शक्ति दो हज़ार इक्कीस का जो छठा संस्करण है ये पंद्रह से छब्बीस नवंबर दो हज़ार इक्कीस के बीच फ्रेजस यानी कि फ्रांस में आयोजित किया गया था। तो सबसे पहले आप सभी मैप में लोकेशन देखेंगे फ्रांस की, ये है फ्रांस। फ्रांस की राजधानी है पेरिस। पेरिस ओलंपिक कब होंगे ये आप मुझे कमेंट्स करके बताएंगे। पेरिस ओलंपिक यानी कि ग्रीष्मकालीन ओलंपिक की मेजबानी पेरिस कब करने वाला है। पेरिस किस नदी के किनारे है? तो पेरिस आता है सीन नदी के किनारे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गूगल ने हाल ही में भारत के किस ओलंपियन को एक विशेष डूडल के माध्यम से श्रद्धांजलि दी है? तो फ्रेंड्स इनका नाम है खासावा दादा साहब जादव, जिन्हें हम केडी जादव के नाम से भी जानते हैं। इनके शॉर्ट नाम भी आप याद रखेंगे, केडी जादव के नाम से इन्हें जाना जाता है। जादव ने हेलसिंकी में उन्नीस सौ बावन के ग्रीष्मकालीन ओलंपिक में ओलंपिक पदक जीतने वाले स्वतंत्र भारत के ये पहले एथलीट हैं, ये आपसे पूछा जा सकता है। और फ्रेंड्स इन्हें अन्य किस नाम से जानते हैं? तो इन्हें पॉकेट डायनामो के नाम से भी जाना जाता है। ये नाम आप याद रखेंगे। उन्नीस सौ बानवे और तिरानवे में महाराष्ट्र गवर्नमेंट के द्वारा मरणोपरांत इन्हें छत्रपति पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था। अगला सवाल है कि केंद्र सरकार द्वारा एक अप्रैल दो हज़ार तेईस से पेट्रोल में कितने परसेंट इथेनॉल मिश्रण की योजना प्रारंभ की जा रही है? तो फ्रेंड्स अब पेट्रोल में बीस परसेंट इथेनॉल मिलाया जाएगा। इथेनॉल क्या है आगे डिस्कस करेंगे इसी से संबंधित। तो सबसे पहले इसी के बारे में जान लेते हैं। तो मिलाना कब से शुरू होगा? एक अप्रैल दो हज़ार तेईस से। केंद्रीय पेट्रोलियम मंत्री हरदीप सिंह पुरी ने यह घोषणा की है। भारत में वाहन निकास उत्सर्जन को कम करने के लिए पेट्रोल में इथेनॉल सम्मिश्रण को अपनाया गया है। आइए जानते हैं इसके बारे में। इथेनॉल सम्मिश्रण से अभिप्राय यानी कि ये क्या है? तो देखिए, इथेनॉल एक कृषि सह उत्पाद है जो मुख्य रूप से गन्ने से चीनी के प्रसंस्करण के दौरान प्राप्त होता है। जब गन्ने से चीनी बनाई जाती है, गन्ने से चीनी चावल और मक्का से प्राप्त होता है। चावल की भूसी याद रखेंगे और मक्का। वाहनों के परिचालन में जीवाश्म ईंधन की खपत कम करने के लिए पेट्रोल के साथ इथेनॉल को मिलाना इथेनॉल सम्मिश्रण या फिर इसे इथेनॉल ब्लेंडिंग भी कहते हैं। तो याद रखेंगे ये किससे प्राप्त होता है? गन्ने से चीनी प्रसंस्करण, चावल की भूसी और मक्का।
इथेनॉल पेट्रोल की तुलना में स्वयं स्वच्छ रूप से और अधिक पूर्ण रूप से जलता है, जिससे उत्सर्जन की कमी होती है। इथेनॉल ब्लेंडिंग से देश के तेल में आयात में कमी आएगी। जो तेल हम बाहर से आयात करते हैं उसमें कमी आएगी। अगला सवाल है कि भारत ने किस देश के विरुद्ध एक दिवसीय क्रिकेट के इतिहास में अब तक की सबसे बड़ी जीत दर्ज की है? तो ये श्रीलंका के खिलाफ की गई है। याद रखेंगे किसके खिलाफ? श्रीलंका। और फ्रेंड्स इसके साथ ही भारत वनडे क्रिकेट इतिहास में सबसे बड़ी जीत दर्ज करने के मामले में पहले नंबर पर पहुंच गया है। श्रीलंका को इस मैच में तीन सौ सत्रह रन से मात दी है किसने? भारतीय क्रिकेट टीम ने। आगे डिस्कस कर लेते हैं एशिया के सबसे बड़े अंतर्राष्ट्रीय खाद्य एवं आतिथ्य मेला आहार दो हज़ार बाईस का आयोजन कहां पर किया गया? दिल्ली। राष्ट्रीय स्टार्टअप दिवस कब मनाते हैं? सोलह जनवरी को मनाया जाता है। राइट टू साइट विजन के उद्देश्य से अंधता नियंत्रण पॉलिसी लागू करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा बना है? राजस्थान। लेवेंडर फेस्टिवल कहाँ मनाया जाता है? तो ये जम्मू कश्मीर में मनाया जाता है। अगला सवाल है कि हैदराबाद के आठवें निजाम जिनका नाम है प्रिंस मुकर्रम जहां बहादुर का किस देश में निधन हो गया है? तो फ्रेंड्स याद रखेंगे ये हैदराबाद के आठवें निजाम थे और इनका जो निधन हुआ है वो तुर्की में हुआ है। तुर्की की राजधानी इस्तांबुल में इनका निधन हो गया है। तुर्की का नाम क्या कर दिया गया है? तो तुर्की कर दिया गया है। तुर्की की मुद्रा को क्या कहते हैं ये आप मुझे कमेंट्स करके बताएंगे। तुर्की की करेंसी को किस नाम से जाना जाता है? हैदराबाद के बारे में याद रखेंगे, मूसी नदी के किनारे है। ऑपरेशन पोलो के तहत इसे भारतीय संघ में शामिल किया गया था। और साथ ही में याद रखना है कि जो ई फॉर्मूला रेसिंग है, पहली बार भारत इसकी मेजबानी कर रहा है और आयोजन कहाँ पर होगा? तो आयोजित किया जाएगा हैदराबाद में। क्लास की शुरुआत में जो क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा था कि किस देश में जनसंख्या में वर्ष उन्नीस सौ इकसठ के बाद सबसे बड़ी गिरावट दर्ज की गई है, तो वो चाइना में की गई है। कहाँ पर की गई है? तो याद रखेंगे चाइना में यह गिरावट दर्ज की गई है। चीन में अब नकारात्मक जनसंख्या ग्रोथ शुरू हो गई है। चीन में मरने वालों का जो आंकड़ा है पैदा होने वाले बच्चों से ज्यादा है। चीन की जनसंख्या कम होने का मुख्य कारण है उन्नीस सौ अस्सी और दो हज़ार पंद्रह के बीच लागू की गई एक बच्चे की नीति। आगे डिस्कस कर लेते हैं चाइना के बारे में। तो मैप में आप सभी देखेंगे ये है चीन। चीन की राजधानी है बीजिंग और बीजिंग में किसका हेडक्वार्टर है? तो एस सी ओ, शंघाई सहयोग संगठन। याद रखेंगे। चीन के वर्तमान में प्रेसिडेंट कौन है? शी जिनपिंग है। चीन की मुद्रा को क्या कहते हैं? तो रेमेनबी कहा जाता है चीन की मुद्रा को।
कल की क्लास का रिवीजन कर लेते हैं। विश्व आर्थिक मंच की वार्षिक बैठक कहां पर आयोजित की जा रही है? तो वार्षिक बैठक हो रही है दावोस स्विट्जरलैंड में। संविधान साक्षरता अभियान जारी करने वाला पहला राज्य कौन सा है? केरल। सीमा सड़क संगठन द्वारा किस विदेश देश के असाइनमेंट पर पहल महिला पहली महिला ऑफिसर कप्तान सुरभि जखमोला को तैनात किया गया है? भूटान। अंधता नियंत्रण नीति लागू करने वाला पहला राज्य कौन सा बना है? राजस्थान। जल्लीकट्टू दो हज़ार तेईस समारोह कहां पर शुरू हो गया है? तो ये तमिलनाडु में मनाया जाता है। खबरों में रहे युकी भांबरी और साकेत माइनेनी का संबंध किस खेल से है? तो ये टेनिस के काफी अच्छे खिलाड़ी हैं। स्टार्टअप मेंटरशिप के लिए मार्ग पोर्टल किसने लॉन्च किया है? पीयूष गोयल। किस संस्था ने ग्लोबल रिस्क रिपोर्ट दो हज़ार तेईस जारी की है? विश्व आर्थिक मंच के द्वारा यह रिपोर्ट जारी की गई है। जापान के साथ पारस्परिक पहुंच समझौता करने वाला पहला यूरोपीय देश कौन सा है? तो फ्रेंड्स यूरोपीय देश बन गया है यू के। किस राज्य ने साझा स्कूल बस प्रणाली और कृषि प्रतिक्रिया वाहन लॉन्च किया है? तो इसे मेघालय गवर्नमेंट के द्वारा लॉन्च किया गया है। किस मंत्रालय द्वारा जम्मू कश्मीर, उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश में डॉपलर वेदर प्रणाली का उद्घाटन किया गया है? तो ये किया गया है पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय के द्वारा। तो ये था कल का करंट अफेयर। अगर डिटेल से जानना है तो कल की क्लास जरूर देख लीजिएगा। डिस्कस कर लेते हैं top ten static G K question. रसोई गैस यानी कि एल पी जी का मिश्रण क्या है? ब्यूटेन एवं प्रोपेन। किसके वेतन पर आयकर नहीं लगता है? राष्ट्रपति। भारत में पश्चिमी घाट को क्या कहा जाता है? तो सह्याद्री के नाम से इसे जाना जाता है, याद रखेंगे। भारत में कलिंग पुरस्कार कब शुरू किया गया था? उन्नीस सौ बावन में। पवित्र भूमि के नाम से किसे जाना जाता है? तो फिलिस्तीन को जाना जाता है फ्रेंड्स, पवित्र भूमि के नाम से। भारत का मानक समय ग्रीनविच समय से कितना आगे है? पांच घंटा तीस मिनट। सूर्य में कौन सा तत्व सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है? हाइड्रोजन। पाकिस्तान अधिकृत कश्मीर और श्रीनगर को कौन सा दर्रा जोड़ता है? बुर्जिला दर्रा। लोधी वंश का संस्थापक कौन था? बहलोल लोधी। मनुष्य में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? तो छियालीस होती है। कल के सेशन में आपसे जो क्वेश्चन पूछे गए थे उनके आंसर एक बार देख लेते हैं। सामाजिक प्रगति सूचकांक में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? पुडुचेरी।
यूनेस्को विरासत स्थलों की अस्थायी सूची में किसे जोड़ा गया है? तो फ्रेंड्स इन तीनों को जोड़ा गया है, मोढेरा का सूर्य मंदिर, वडनगर शहर और रॉक कट मूर्ति कला ऊना कोटी। भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक का कार्यकाल कितना होता है? तो छह वर्ष होता है। सही आंसर था ऑप्शन डी। मध्यरात्रि के सूर्य की भूमि के नाम से कौन सा देश जाना जाता है? तो नॉर्वे को कहते हैं। अब आप सभी के लिए कुछ सवाल हैं जिनके आंसर आप सभी को देने हैं कमेंट्स बॉक्स में। तो फ्रेंड्स पहला सवाल है कि जी ट्वेंटी की पहली बैठक इकतीस जनवरी दो हज़ार तेईस को कहाँ होगी? केविन मैकार्थी किस देश की प्रतिनिधि सभा के नए अध्यक्ष चुने गए हैं? चार ऊर्जा फसलों के नाम नीचे दिए गए हैं, उनमें से किसकी खेती इथेनॉल के लिए की जा सकती है? अभी डिस्कस किया है, आंसर करेंगे। स्टोर हाउस ऑफ मिनरल्स किस पठार को कहा जाता है? तो फ्रेंड्स इन सभी के आंसर आपको देने हैं कमेंट्स बॉक्स में। आज का ये सेशन आप सभी को कैसा लगा कमेंट्स करके जरूर बताइएगा। अगर क्लास अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं एक नए सेशन में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।